नमस्कार, news point में आपका स्वागत है। मैं हूं राजीव और हमारे साथ जुड़े हुए हैं वरिष्ठ पत्रकार और प्रोफेसर मुकेश कुमार। मुकेश जी, आपका स्वागत है।
बहुत बहुत शुक्रिया राजीव जी।
तो मुकेश जी, Modi sarkar जब से सत्ता पर काबिज हुई है तब से पुरानी सरकारों को के फैसलों को और पुरानी सरकार के द्वारा जो नियम बनाए गए उसको और नामों को बदलने का सिलसिला सिलसिला जो है वो जारी है। पहले योजना आयोग नीति आयोग में तब्दील हो गया और अब मानव संसाधन विकास मंत्रालय का नाम शिक्षा मंत्रालय हो गया है। ऐसा लगता है जैसे समय का पहिया जो है वो उल्टा घूम रहा है। 1985 में तत्कालीन राजीव गांधी सरकार ने शिक्षा मंत्रालय के नाम को बदलकर इसका नाम मानव संसाधन विकास यानी HRD मंत्रालय कर दिया था। अब लगभग 34 साल बाद एक बार फिर से इस मंत्रालय का नाम बदल गया है और शिक्षा मंत्रालय कर दिया गया है। और केवल नाम ही नहीं बदला है, जबकि बल्कि जो है शिक्षा नीति में भी बदलाव की तैयारी कर ली गई है। इससे पहले राष्ट्रीय शिक्षा नीति का निर्माण 1986 में किया गया था और उन्नीस में इसमें कुछ बदलाव किए गए थे। इसके बाद तीन दशक गुजर गए हैं मुकेश जी, लेकिन इसमें कुछ बड़ा बदलाव नहीं किया गया है। इसीलिए अब Modi sarkar ने नई शिक्षा नीति को मंजूरी दे दी है। केंद्र सरकार का मानना है कि शिक्षा के क्षेत्र में बड़े स्तर पर बदलाव की जरूरत है ताकि भारत दुनिया में ज्ञान का सुपर पावर बन सके। इसके लिए सभी को अच्छी क्वालिटी की शिक्षा दिए जाने की जरूरत है ताकि एक प्रगतिशील और गतिमान समाज बनाया जा सके। प्राथमिक स्तर पर दी जाने वाली शिक्षा की क्वालिटी सुधारने के लिए एक नए राष्ट्रीय पाठ्यक्रम का फ्रेमवर्क तैयार करने पर सरकार जोर दे रही है और इस फ्रेमवर्क में अलग-अलग भाषाओं के ज्ञान, 21वीं सदी के कौशल, कोर्स में खेल, कला और वातावरण से जुड़े हुए मुद्दे भी शामिल किए जाएंगे। नई शिक्षा नीति की कई महत्वपूर्ण विशेषताएं बताई गई हैं, जैसे शिक्षकों के साथ-साथ अभिभावकों को भी जा-, जागरूक करने पर जोर होगा। प्रत्येक छात्र की क्षमताओं को बढ़ावा देना भी प्राथमिकता होगी, वैचारिक समझ पर जोर होगा और रचनात्मकता और महत्वपूर्ण सोच को बढ़ावा मिलेगा। छात्रों के लिए कला और विज्ञान के बीच कोई कठिनाई या अलगाव नहीं होगा। नैतिकता और संवैधानिक मूल्य पाठ्यक्रम का प्रमुख हिस्सा होंगे। जिन बातों को नई शिक्षा नीति की विशेषता बतलाया जा रहा है मुकेश जी, दरअसल वो शिक्षा की मूलभूत विशेषताएं हैं ही, यानी कोई भी शिक्षा इन मूल्यों के बिना पूरी नहीं होती है। तो फिर क्यों ऐसा बताया जा रहा है कि नई शिक्षा नीति के आने से ही इन मूल्यों में जो है मूल्यों का जो है वो स्थान मिलेगा? और मुकेश जी, आपको क्या लगता है कि क्या मानव संसाधन विकास मंत्रालय का नाम बदलने से कोई खास फर्क पड़ेगा या शिक्षा प्रणाली की खामियों को दूर किए बिना केवल नई शिक्षा नीति के आने से भारत ज्ञान का सुपर पावर बन जाएगा?
राजीव जी, एक बुनियादी बात हम ये समझ लें कि ये सरकार चाहती है कि पुरानी सरकार की या पुरानी सरकारों की जो तमाम परंपराएं और जो तमाम तरीके आ रहे हैं उनको उलट दिया जाए, उनसे हटा जाए। अब हटने के लिए कोई दूसरा विजन अगर उनके पास होता तो अच्छी बात होती। बदलना, बदलाव जरूरत है, समय के हिसाब से बदलना भी चाहिए, लेकिन बदलाव के लिए बदलाव, परिवर्तन के लिए परिवर्तन, ये इस सरकार का जैसे एक नियम बन गया है। तो परिवर्तन क्या करना है? आप योजना आयोग का नाम बदल दीजिए।
अब वो योजना आयोग खत्म कर दिया, नीति आयोग का कोई असर हमें पॉलिसी मेकिंग में दिखता नहीं है। तो आप देख रहे हैं कि उस उस विभाग के बंद होने से पूरा असर कितना पड़ा है हमारी प्लानिंग पर, ये आपको देख सकते हैं। दूसरी बात ये, शिक्षा मंत्रालय बना दिया, नाम बदल दिया। अब ह्यूमन रिसोर्स डेवलपमेंट मिनिस्ट्री में और भी कई मंत्रालय आ रहे थे, उन मंत्र मंत्रालयों का क्या होगा, क्या वो अलग अलग हो जाएँगे, वो कोई और देखेगा, कई नए मंत्रालय फिर क्रिएट किए जाएँगे। तो एक समस्या ये भी है, हो सकता है उनकी योजना में हो, कुछ और मंत्री बनाना चाहते हो और शिक्षा मंत्री मंत्रालय को अलग करना चाहते हो। कहने का मतलब यह कि कॉस्मेटिक चेंज जो है इस सरकार की एक तरह से दृष्टि का बहुत बड़ा हिस्सा है। बनावटी जो ऊपर के श्रृंगार हैं उसको बदलने पर ज्यादा जोर होता है, कंटेंट में ज्यादा दम नहीं होता है। अब देखिए कि ये सरकार यूपीए टू में भी ये प्रपोजल आया था जिसका बीजेपी ने विरोध किया था कि विदेशी जो विश्वविद्यालय हैं उनको यहाँ हिंदुस्तान में कैंपस खोलने दिया जाए, इसको लेकर जबरदस्त विरोध किया था। अब इस पॉलिसी में ये आ गया है कि हम दुनिया के जो सौ सर्वश्रेष्ठ विश्वविद्यालय हैं उनसे कहेंगे कि हिंदुस्तान में कैंपस खोला जाए। अब विरोध क्यों हो रहा था, तर्क क्या दिया जा रहा था कि इससे उच्च शिक्षा महँगी हो जाएगी, अनअफोर्डेबल हो जाएगी, आम लोग उसको अफोर्ड नहीं कर पाएँगे, क्योंकि हमारी जो यूनिवर्सिटीज हैं जब उनसे कम्पीट करने लगेंगी तो उनको वो अपनी फीस वगैरह बढ़ा देंगी। अब क्या होगा, तो क्या इसका मतलब ये है कि आप तय कर चुके हैं कि हम जो उच्च शिक्षा के लिए लोग जा रहे हैं उनमें कमी करना चाहते हैं, या जो कम आय वर्ग के लोग हैं उनको आप शिक्षा से बाहर कर देना चाहते हैं। तो ये एक जो पहली पहला इंप्रेशन मेरा इस शिक्षा नीति को लेकर रहा है वो ये है। दूसरी बात ये है कि आपने चार साल वाला कार्यक्रम, जो कि आपको याद होगा कि दिनेश सिंह वाइस चांसलर थे दिल्ली यूनिवर्सिटी के, उन्होंने भी इसे लागू करने की कोशिश की जिसका जबरदस्त विरोध हुआ था। इसके बाद वो वापस फिर से वहीं पर पहुँच गए थे। तो ये चार साल का कार्यक्रम दरअसल ये सोचा जा रहा है कि अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर जो कार्यक्रम चलते हैं उनसे भी जोड़ा जाए, और दूसरी बात यह है कि ये एग्जिट पॉइंट दे दिया जाए लोगों को कि एक साल, दो साल, तीन साल, चार साल, जब भी आप निकलना चाहते हो निकल लो। इसका असर क्या पड़ेगा, उनकी एम्प्लॉयबिलिटी पर क्या असर पड़ेगा, उनकी शिक्षा पर क्या असर पड़ेगा, इसका कोई आकलन किया गया है क्या? ये हमारे ख्याल से इस तरह का नहीं किया गया है। ये ठीक है, दो कमेटियाँ बनी थी, उन्होंने रिकमेंडेशन दी, बहुत कंसल्टेशन हुआ होगा, लेकिन जो हमारे यहाँ के हालात हैं उनका एक ठीक ढंग से आकलन मुझे लगता है कि नहीं हुआ है।
जी।
इसको फेजेस कुछ कुछ स्तर पर करके प्रयोग के साथ आगे बढ़ना चाहिए, एकदम से एक शिक्षा नीति लाकर नहीं थोपा जाना चाहिए। आपने राग दरबारी पढ़ी होगी श्रीलाल शुक्ल की, उसमें वो लिखते हैं कि हमारे यहाँ शिक्षा नीति जो है वो रास्ते में पड़ी कुतिया है, जो आता है एक लात लगा के चला जाता है।
जी बिल्कुल।
तो ये शिक्षा नीति के साथ ये यही खिलवाड़ होता है। कोई समझ इस सरकार में का आईक्यू लेवल इतना कम है कि इसको शिक्षा के बारे में समझ ही क्या। अरे आप जो अभी hrd minister हैं, जो शिक्षा मंत्री कहलाएँगे, उनके सोच का स्तर देखिए ना, वो किस तरह के बयान देते रहे हैं, किस तरह की शिक्षा के बारे में बात करते रहे हैं। बहुत ही जो कहना चाहिए कि पिछड़ेपन वाली पुरातन पंथी सोच वाले हैं, वो कैसे आगे की शिक्षा के बारे में सोच पाएँगे। तो एक तो मोटे तौर पर चिंता की बात यह है कि ये जो फ्रेमवर्क रखा गया है या कैबिनेट ने जिसको ओके किया है, उसके असर क्या। फिर आप देखिए कि उसमें यह भी है कि जो विशेषज्ञ हमारे इंस्टीट्यूशंस हैं, जैसे आईआईटी है, आईआईएम है, अब उनको कह रहे हैं कि वो विशेषज्ञता से हट जाएँगे, वहाँ आप उनको ह्यूमैनिटी भी पढ़ाएँगे, आर्ट्स के सब्जेक्ट भी पढ़ाएँगे। कोई बुराई नहीं है, ये सब्जेक्ट कोई कमतर नहीं है, लेकिन कहीं ऐसा ना हो कि आप जो जिस लेवल के इंजीनियर्स बना रहे थे, टेक्नोलॉजिस्ट बना रहे थे, उनमें गिरावट आ जाए। वैसे भी आप जानते हैं कि पहले 500 यूनिवर्सिटी हैं जो दुनिया की, उनमें भारत की एक भी यूनिवर्सिटी का नाम नहीं आता है। आप जो जो आगे चल के दावेदार बन सकते थे, जिनको आप सपोर्ट करते, बेहतर संसाधन संसाधन उपलब्ध कराकर, उनको भी अब उस होड़ से बाहर कर रहे हैं। इसका मतलब ये है कि अब विदेशी यूनिवर्सिटीज आएँगी यहाँ पर, अपना जलवा बिखेरेंगी और जो सक्षम होंगे वो पढ़ेंगे, बाकी उस शिक्षा के दायरे से बाहर होते चले जाएँगे, उच्च शिक्षा के दायरे से। ये बहुत खतरनाक ट्रेंड होगा। ये बड़ी मुश्किल से तो हम लोग उन तबकों को उच्च शिक्षा के दरवाजों तक ला पाए हैं जो शिक्षा से वंचित रह जाते थे किसी किसी तरह से। अब धीरे से ये जो एक निजीकरण का दौर चल रहा है और वैश्वीकरण का दौर चल रहा है, उसमें वो सारे तबके धीरे धीरे और फिर बाहर चले जाएँगे और ज़ाहिर है कि फिर जो सक्षम संपन्न जातियाँ हैं, वर्ग हैं, तबके हैं, वही शिक्षा पाएँगे और वही हमारे ऊपर राज करेंगे।
बिल्कुल बिल्कुल मुकेश जी, मैं उसी पे आ भी रहा था कि नई शिक्षा नीति में कुछ बदलाव परीक्षा के तौर तरीकों में भी किया जा सकता है, ये कहा गया है और कहा जा रहा है कि छात्रों को साल में परीक्षा के लिए दो या तीन बार मौका मिले ताकि छात्र जो हैं वो दबाव से खुद को बचा सकें। बोर्ड की एक परीक्षा के बजाय सेमेस्टर प्रणाली की सलाह दी जा सकती है और ये भी कहा गया है कि इसी तरह स्कूलों में छठी से लेकर के आठवीं तक संस्कृत के अलावा उड़िया, तेलुगु, तमिल, पाली और मलयालम भाषाओं को शामिल किया जा सकता है। शिक्षा के अधिकार कानून के दायरे को बढ़ाने की बात भी कही जा रही है और अब तीन साल से 18 साल तक के बच्चों को शिक्षा का अधिकार कानून 2019 के अंदर लाया जाएगा। ये कुछ अच्छे बदलाव हो सकते हैं मुकेश जी, लेकिन सरकार को असल फोकस जिस पर करना चाहिए वो बात इस नई शिक्षा नीति में नहीं दिख रही है। वो ये है कि शिक्षा का निजीकरण जो हो रहा है, जिस प्राइवेट जो प्राइवेटाइजेशन की जो बात आप कर भी रहे थे, तो प्राइवेट स्कूल फीस न बढ़ाएँ, केवल यहाँ आकर सरकार की जिम्मेदारी खत्म नहीं हो जाती है, बल्कि सरकार की जिम्मेदारी तो हर एक बच्चे को बिना किसी भेदभाव के एक जैसी अच्छी शिक्षा व्यवस्था देना है। लेकिन सरकारी स्कूलों और सेवन स्टार निजी स्कूलों में अंतरिक्ष और पाताल जैसा, आकाश भी नहीं, अंतरिक्ष और पाताल जैसा अंतर है, और इस खाई को कैसे पाटा जाएगा इस बारे में कुछ भी चर्चा नहीं है। आप क्या कहेंगे?
देखिए, अगर आप पता करेंगे तो अभी जो इंजीनियरिंग कॉलेजेस की फ़ी है एक मुश्त बढ़ा दी गई है पिछले साल और जो बहुत सारे लोगों के लिए अनअफोर्डेबल हो गई है। अब उसके बाद अब ये जो इंस्टीट्यूशंस हैं बड़े बड़े हमारे, उनमें होगा ये कि विदेशी घुसपैठ भी बढ़ेगी और उनका निजीकरण के बहाने उसमें सरकार का हस्तक्षेप बढ़ेगा और फ़ी एकदम से बढ़ती चली जाएगी। तो मैं वो जो चिंता आपको अभी व्यक्त कर रहा था कि उच्च शिक्षा से चाहे तकनीकी शिक्षा हो चाहे दूसरी शिक्षा हो, उन सबसे हमारा जो ये तमाम वर्ग हैं, कमज़ोर वर्ग हैं, वंचित वर्ग हैं, उनको बाहर किया जाएगा। और ये कोई अनजाने में नहीं हो रहा है, जानबूझ कर किया जा रहा है, बहुत सोचे समझे ढंग से किया जा रहा है। बदलाव होना चाहिए, दुनिया बदल गई है पिछले तीस सालों में, बहुत सारे बदलावों की ज़रूरत है, लेकिन हमारे जो सामाजिक आर्थिक हालात हैं, जो यथार्थ है, उसको भुलाकर आप नहीं कर सकते कि आप अमेरिका और यूरोप की शिक्षा व्यवस्था को लाकर यहाँ थोप देंगे, उनके तरीके, तौर तरीकों को अपना लेंगे। एक तरफ़ तो आप आत्मनिर्भरता की बात करते हैं, आप विश्व गुरु होने का डंका पीटना चाहते हैं, आप पुराने जो विश्वविद्यालय हैं नालंदा वगैरह उनके रिवाइवल की बात करते हैं, और दूसरी तरफ़ आपका पूरा जो डिपेंडेंस है वो विदेशी शिक्षा के मॉडल पर जा रहा है। आप इसको देखें, ये सारी चीज़ें जो आपने अभी अपने में बताई हैं वक्तव्य में, शुरुआती में और बीच में भी, वो पूरा मॉडल विदेश से आयातित है। वो सारी चीज़ें विदेश में हो रही हैं। हमारे आप अगर विश्वविद्यालयों को देखेंगे, तमाम निजी विश्वविद्यालयों को, तो वो पश्चिमोन्मुखी हैं, वो वहाँ से चीज़ों को ला लाकर यहाँ परोस रहे हैं। ये नहीं देख रहे हैं कि हमारे जो छात्र हैं और हमारे जो शिक्षक भी हैं वो उसको कितना अडॉप्ट कर पा रहे हैं, वो उसको उसमें एडजस्ट हो पा रहे हैं, नहीं हो पा रहे हैं। तो बहुत बड़ा एक विरोधाभास है, टकराव है और इसका बड़ा उल्टा असर हमारी पूरी शिक्षा व्यवस्था पर पड़ रहा है, शिक्षा पर पड़ रहा है। आप देखिए कि जो सैकड़ों की तादाद में निजी विश्वविद्यालय खुल गए हैं, उनमें पढ़ाई का स्तर बहुत ही निम्न है। वो विशुद्ध रूप से दुकानें हैं, कारोबार हैं और ये सब कारोबार को बढ़ाते बढ़ा देने की कोशिश है। अब भाई देखिए, आपने इंस्टीट्यूशन ऑफ एमिनेंस का तगमा तमगा बांटना शुरू कर दिया, किसको दे दिया? अंबानी को, जिसने अभी तक अपना विश्वविद्यालय शुरू नहीं किया, उसको उसी समय दिया। तो ये पूरी तरह से ऐसे बड़े उद्योगपतियों, पूंजीपतियों, विदेशी जो बड़े शिक्षा संस्थान हैं, उनके हाथों में अपनी शिक्षा को सौंप देना है और हम हमारे जो सामाजिक और आर्थिक जरूरतें हैं उसको नजरअंदाज करना है। ये सरकार का सोच है। इस सरकार में दरअसल सोचने की शक्ति नहीं है, ये भी आरोपित सोच है और इसके अंदर अभी तो स्पष्ट नहीं है, लेकिन एक हिडन एजेंडा भी मैं देख रहा हूं, जरूर होगा। संस्कृति के नाम पर, भारतीयता के नाम पर जो धुन चल सवार है हमारी सरकार पर, उसमें क्या-क्या अंदर खाने रोपा जाएगा, क्या-क्या परोसा जाएगा, क्या-क्या पढ़ाने के लिए फोर्स किया जाएगा, वो भी हमें देखना है कि कहीं हम पुरातन युग की तरफ तो नहीं ढकेले जा रहे हैं। तो आधुनिक शिक्षा को कैसे हम अपने छात्रों तक पहुंचाएं, अपने शिक्षकों, हमारे पास शिक्षक ही नहीं पढ़ाने वाले, ये तमाम चीजें जो हम सोच रहे हैं उनकी ट्रेनिंग ही नहीं होती है, उनको ठीक ढंग से नहीं मिलती, उनको ठीक ढंग से तनख्वाह नहीं। आप देखिए, हमारा शिक्षा का बजट चार दशमलव पांच या छह फीसदी के आसपास है पूरे जीडीपी का। कितने सालों से कहा जा रहा है कि इसको कम से कम छह सात फीसदी लाइए, उस पर सरकारें तैयार नहीं होती, वो कोई बढ़ोतरी उसमें नहीं हो रही, वो कमी बेश वहीं आसपास घूम रहा है। अगर आप बजट नहीं बढ़ाएंगे, रिसर्च पर हम चीन से हर बात पे तुलना करने चाहते हैं, रिसर्च के मामले में हमसे चीन कहीं दस गुना, कहीं पंद्रह गुना, कहीं पचास गुना खर्च कर रहा है। हम रिसर्च पर खर्च ही नहीं कर रहे हैं और हम चाहते हैं कि हमारे यहाँ रिसर्च भी हो, पेटेंट भी खूब हो। ये तमाम चीजें हैं जिन पर आम लोगों को समझ में नहीं आता है। ये शिक्षा नीति एक बड़ा खूबसूरत नई शिक्षा नीति लाई है ये सरकार, इतने सालों बाद लाई है। सुनने में और बेचने में, मार्केटिंग करने में मोदी जी को अच्छा लगेगा, सरकार की मार्केटिंग तो होती है, लेकिन असल में आप देखेंगे कि कुछ ही सालों में इसके परखच्चे उड़ जाएंगे और हम देखेंगे कि हम वहीं का वहीं खड़े हैं, निजीकरण हो गया है, शिक्षा महंगी हो गई है, आम लोग अफोर्ड नहीं कर पा रहे हैं। तुरंत हम देखेंगे आने वाले चंद सालों में।
जी जी मुकेश जी, नई शिक्षा नीति में 2020 2030 तक माफ़ कीजिएगा 2030 तक हर ज़िले में या उसके पास कम से कम एक बड़ा मल्टी सब्जेक्ट हाई इंस्टीट्यूशन बनाना, 2040 तक सभी उच्च शिक्षा संस्थानों को मल्टी सब्जेक्ट इंस्टीट्यूशन बनाना और 2050 तक स्कूल और उच्च शिक्षा प्रणाली के माध्यम से कम से कम 50 फीसदी शिक्षार्थियों को, छात्रों को व्यावसायिक शिक्षा में शामिल करने जैसी लंबी दूरी की बातें सोची गई हैं। लेकिन शिक्षा नीति कोई मिसाइल तो है नहीं मुकेश जी कि जो एक बार में लंबी दूरी पर सटीक निशाना लगा दे। आज से 20-30 साल बाद क्या होगा ये बताने से पहले सरकार को आज के हालात में बच्चों के लिए बेहतर क्या हो सकता है इस पर विचार करना चाहिए। और यही बात अभी आप भी अपने वक्तव्य में कह रहे थे मुकेश जी, क्योंकि 2020 में तो आलम यह है कि स्वास्थ्य मुसीबत जो कोरोना अभी है उसके कारण हो रही ऑनलाइन शिक्षा और परीक्षा में हजारों विद्यार्थियों को पढ़ाई से वंचित होने का डर सता रहा है। सरकार इन बच्चों को का जो वर्तमान वो कैसे सुधारेगी और भविष्य कैसे उसका सुधरेगा ये भी अभी कुछ कहा नहीं जा सकता है। और इसके ऊपर अगर नई शिक्षा नीति थोपी थोपी जाएगी तो आगे क्या होगा इस देश का और इस देश के जो बच्चे हैं उनका, ये हम सबको सोचने की ज़रूरत है। तो मुकेश जी, आपने चर्चा के लिए वक्त निकाला, इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। और दोस्तों, साथियों, शुभचिंतकों, आपने बहुत ही ध्यान से इस गंभीर चर्चा को सुना, उसके लिए आप सभी को भी तहे दिल से शुक्रिया अदा करता हूँ। देखते रहिए DB Live. नमस्कार।